बिहार के राजधानी पटना के गांधी मैदान में 17 नवंबर को अलू अर्जुन के फिल्म पुश्पा टू दा रूल का ट्रेलर लॉंच किया गया जिसके लिए एक grand event रखा गया था जिसमें दो लाग से भी ज्यादा लोग अलू अर्जुन और रश्मिका बंदाना की जहलक पाने पहुँचे लेकिन इस दौरान कुछ ऐसा हुआ कि जिसने पुलिस को लाठी चार्ज तक करने पर मजबूर कर दिया दरसल इस दौरान भीड बे काबू हो गई और पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ा सोशल मीडिया पर कई वीडियो और तस्वीरे वाइरल हो रही है पुषपटू के ये ट्रेलर लाउंच में भीड ने चपल, इंट, पत्थर और बोतले तकफे की जिससे कई पुलिस वालों कुछ उटे आई है हालात इतने खराब हो गए कि भीड को रोकने के लिए बिहार स्पेशल आर्म्ड पुलिस को बुलाना पड़ा और कई बैरिकेट भी तूट गए कुछ लोग तो वाच टावर तक पर चड़ गए आप भी देखे वीडियो अलू अर्जुन रश्मी का मंदाना जब गांधी मैदान पहुँचे तो भीड उनके पीछे भागती नजर आई ट्रेलर लॉंच एवेंट शाम साड़े च्छे बजे रखा गया था लेकिन ये शाम पांच बजे से ही शुरू हो गया था इस एवेंट में अलू अर्जुन रश्मी का मंदाना के अलावा पुश्पा टू के अनेक अलाकार भी शामिल हुए थे अलू अर्जुन जब पटनाई अरपोर्ट पर पहुँचे तो उन्होंने फैंस के लिए अपना पुश्पा स्टाइल वाला सिगनेचर पूस भी किया था वो अरश्मी का मंदाना ताज जूटल में रुके हैं ट्रेलर लॉंच के लिए भारी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी आलम ये था कि फैंस अपने फेवरेट अक्टर अलू अर्जुन के आने का बेसबरी से इंतजार कर रहे थे कि अधिया जा चुका है अपकोस सिर्फ बिहार की ही नहीं पूरे देश की शान है वो और उन्होंने जो एक बिहार की माड़ी का जो स्कॉंधी पर और आत्मी अनम से जिस तरह से रहे कर दो कर दो